Hi, I am Sushmita Banerjee. पढ़ाई करना सबको पसंद तो नहीं, कोई जोर ज़बरदस्ती से करता है, कोई पेरेंट्स के प्रेशर से, तो कोई करता ही नहीं है। खूब कम ऐसे लोग होते हैं जिनको एक्चुअली में पढ़ना पसंद हो। तो आज मैं आपको ये बताऊंगी कि हमें पढ़ाई क्यों करनी चाहिए। दोस्तों, पिछली बार मैंने एक्सट्रोवर्ट्स के ऊपर एक video बनाई थी, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो जाके देख सकते हो। तो चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं। जॉब, ये तो सबको पता है कि ज़्यादातर लोग जॉब के लिए ही पढ़ाई करते हैं और करना भी चाहिए। अब अगर आपका 60% मार्क्स हो और आपके दोस्त का 90%, तो ऑब्वियसली 60% को तो अच्छी जॉब नहीं मिलेगी ना, 90% को ही सब लेना चाहेंगे। इसलिए जॉब के लिए, अपना लाइफ सिक्योर करने के लिए, गुड मार्क्स के लिए पढ़ना ज़रूरी है। मनी, पैसा कौन नहीं चाहता, आप भी चाहते होंगे, पर पैसा सबको चाहिए। पर पैसे के लिए जो पढ़ाई है वो किसी को नहीं करनी है। अब आप जितना ज़्यादा पढ़ोगे उतना ज़्यादा डिग्री आपके पास होगा, जितना ज़्यादा डिग्री होगा उतना अच्छा जॉब मिलेगा, और जितना अच्छा जॉब मिलेगा उतना ही ज़्यादा पैसा भी मिलेगा। तो देख लिया study से मनी का कनेक्शन। अब आप डिसाइड करो आपको कितना मनी चाहिए, उतना ही पढ़ो। नॉलेज, हाँ, कुछ लोग सोचते होंगे कि पैसा ज़िंदगी में उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, या कुछ लोग करोड़पति खानदान से होंगे तो उनको जॉब या पैसे की क्या ज़रूरत, लेकिन नॉलेज की ज़रूरत सबको है। आप याद रखना, अगर कोई चोर लुटेरा आए तो वो आपके घर से सब कुछ ले सकता है, पैसा, हीरे, जौहरत, गहने, एनीथिंग, पर एक चीज़ नहीं ले सकता, वो है आपकी नॉलेज। तो इसलिए किताबें पढ़ते जाओ और अपनी नॉलेज बढ़ाते जाओ। इम्प्रूवमेंट, देखो, हो सकता है पिछले पॉइंट में से आपको कुछ भी नहीं चाहिए और कुछ लड़कियां सोच रही होंगी हमको इन सब की क्या ज़रूरत, भारतीय नारी है, ब्याह करके चले जाएंगे। अब देखो, डिग्री के लिए, जॉब के लिए ना सही, अपने आप को इम्प्रूव करने के लिए books पढ़ना ज़रूरी है। books कई तरह के होते हैं। अगर आपको खेलकूद पसंद है तो इससे रिलेटेड बुक पढ़ सकते हो। घर संभालने के ऊपर भी कई तरह के, के बुक होते हैं। खुद को जानने के ऊपर books होते हैं, खेती करने के ऊपर books, मतलब जो भी आपको पसंद हो आपको उससे रिलेटेड books मिल जाएंगी और इससे आप आपकी जो नॉलेज है वो और भी इम्प्रूव कर सकते हो।
Time pass. अगर पिछले पॉइंट्स ना सही तो टाइम पास ही सही। अगर आपके पास बहुत टाइम है और क्या करना है नहीं पता तो बुक पढ़ने से ज़्यादा अच्छा टाइम पास और कुछ नहीं हो सकता। अगर आप किसी इंसान के साथ टाइम पास करते हो तो कई बार वो हमें चोट पहुंचाते हैं, दिल दुखाते हैं, ट्रस्ट तोड़ते हैं, धोखा देते हैं। पर आपको भी पता है बुक आपके साथ ऐसा कुछ भी नहीं करेगा। इनफैक्ट आप बुक के साथ जितना टाइम स्पेंड करोगे उतना ही आपका फ़ायदा होगा। तो है ना बेस्ट टाइम पास। बुक एक ऐसा साथी है जो दिल तोड़ता नहीं, इसके साथ बिताया समय कभी भी बर्बाद होता नहीं। बुक के साथ जितना टाइम बिताओगे उतना अपनी ही ज़िंदगी संवारोगे। video हेल्पफुल लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और SUBSCRIBE कर देना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट Tuesday एंड Saturday को। Good bye and have a good time with your books.